So Hello Everyone, आज हम इस वीडियो में ERM Pharma शेयर के बारे में बात करेंगे जो शेयर का प्राइज है यहाँ पे 2.15 पैसे है और इस शेयर में आज हमें जो है 1.38% तक के नेगेटिव रिटन्स देखने को यहाँ पे मिले हैं आगे हम इस शेयर के प्रीवेस रिटन्स की बात करते हैं तो यहाँ पे 1 मंत में जो शेयर है उसने हमें 3.86% तक के रिटन्स दिये हैं साथ ही अगर हम मैक्स में all time की यहां पे बात करते हैं तो all time में जो share है उसमें हमें यहां पे 25.61% तक के negative returns यहां पे देखने को मिले हैं आगे हम इस share के delivery और volume की बात करते हैं तो जो share की volume है today की वो 4 lakh की है yesterday की 2 lakh की 1 week average की 2 lakh की और 1 month average की 4 lakh की यानि कि इस share में 2 lakh से लेकर 4 lakh तक share trade हुए है और जो share के delivery है yesterday की वो 2 lakh की है 1 week average की 2 lakh की और 1 month average की 3 lakh की यानि इस share में 2 lakh से लेकर 3 lakh तक यहां पे share trade हुए हैं और यहां पे इस share के resistance और support level की बात करते हैं तो यहां पे जो share है उसका जो current price है वो 2.15 पैसे है यानि कि जो share है वो लगभख अपने यहां पे support level से तो नीचे आ चुका है लेकिन फिर भी अगर हम आगे इस share को hold करके रखते हैं तो hold करने से यह होगा कि इस मंतक का जो target है यहां पे वो अपने nearest resistance level के पास हम यहां पे रख सकते हैं तो अगर आपके पास यह share है और आप इस share को यहां पे long term के perspective से अपने own risk में hold करके रखना चाते हैं तो आप इस share को यहां पे long term के लिए hold कर सकते हैं क्योंकि यह share है short term के लिए risk ही रह सकता है